Good morning, good morning, a very good morning to you all. आज हम लोग अपनी इंग्लिश का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और आज हम लोग इंग्लिश में लर्न करेंगे कुछ प्रोनाउंस के बारे में, कुछ सब्जेक्ट प्रोनाउंस के बारे में। जब भी हम लोग बातें करते हैं किसी अपने फ्रेंड से, तो हम लोगों के बीच में कैसे बातें होती हैं और उनमें हमें कौन से प्रोनाउंस किसके लिए यूज करना चाहिए, ये हम लोग लर्न करेंगे। जैसे आप अब अगर पिक्चर में देख रहे हैं तो आपको दो किड्स दिखाई देंगे। ये गर्ल किड है and this one is a boy kid. It means कि the first kid is a girl kid and the second kid is boy kid. So let's talk about the boy kid first. हम लोग पहले बॉय किड के बारे में बात करते हैं। किन के बारे में? इनके बारे में, बॉय किड के बारे में। तो ये बॉय किड किससे बात कर रहे हैं? इस गर्ल किड से बात कर रहे हैं। ये बॉय किड किससे बात कर रहे हैं? गर्ल किड से बात कर रहे हैं। हमें बात करनी है, हमें ये समझना है कि अगर बॉय किड अपने बारे में बात करते हैं, किसके बारे में बात करते हैं बॉय किड? अपने बारे में। अपने बारे में ये क्या कर रहे हैं? इस गर्ल किड को बता रहे हैं कि मैं कौन हूँ, मैं कैसा हूँ, मुझे क्या पसंद है। तो ये कैसे बात करेंगे? इनका नाम अर्पित है, तो अगर ये अपने बारे में बात करते हैं तो कैसे बोलेंगे? मैं अर्पित हूँ, मैं अर्पित हूँ, मैं अर्पित हूँ। अगर इनका नाम उत्कर्ष है तो ये कैसे बोलेंगे कि मैं उत्कर्ष हूँ। अगर इनका नाम तन्मय है तो बोलेंगे कि मैं तन्मय हूँ। अगर इनका नाम आर्यन है तो ये बोलेंगे कि मैं आर्यन हूँ। ओके, तो इनका नाम जो भी होगा ये अपना नाम बताएंगे और उसमें कैसे बोलेंगे कि मैं, मैं सचिन हूँ, मैं UKG में पढ़ता हूँ, मैं the President school में पढ़ता हूँ, मैं रोज़ सुबह टहलने जाता हूँ, मैं शाम को खेलने जाता हूँ, मैं दूध पीता हूँ। अगर ये ऐसे बात करते हैं तो ये किसके बारे में बात कर रहे हैं? अपने बारे में। और ये अपने बारे में किसको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं? ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं इस गर्ल चाइल्ड को। इस गर्ल चाइल्ड को बता रहे हैं कि मेरा नाम क्या है, मैं किस क्लास में पढ़ता हूँ, मैं किस स्कूल में पढ़ता हूँ, मुझे क्या खाना और पीना पसंद है, मैं कब खेलने जाता हूँ, मैं कब टहलने जाता हूँ, मैं कब सोने जाता हूँ। तो ये अपने बारे में बात करेंगे। तो कैसे क्या बोलेंगे? मैं। इसी मैं को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? आई। अगर इनको इंग्लिश में अब बताना हो, अगर ये ज़्यादा अच्छे बच्चे होंगे और इनको ज़्यादा अच्छे से पढ़ने आता है तो ये इंग्लिश में भी बात कर सकते हैं। तो ये अब अपनी गर्ल चाइल्ड को कैसे बताएंगे? ये इस गर्ल चाइल्ड को ऐसे बताएंगे, ये बोलेंगे कि I am, I am, I am Sachin, I मैं, आई रीड, रीड मीन्स पढ़ना, वैसे हम लोग स्टडी यूज करेंगे but for your level it's fine that I read in UKG, I read in the President school, I walk in the morning, I play in the evening, I go to bed at ten o'clock. Okay, तो ये ऐसे बात करेंगे, यानी कि जब भी आप अपने बारे में बात करते हैं तो क्या यूज करते हैं? आई। आई क्या यूज करते हैं? आई, कैपिटल लेटर वाला आई। आप ऐसे भी आई बनाते हैं ना, this one is also I. आप ये इस तरीके से भी आई बनाते हैं। ये क्या है? कैपिटल लेटर का आई है। तो I am, I am Sachin, I study in Class-UKG, I study in the President school, I walk in the morning, I play in the evening, I go to bed at 10 P M, I wake up in the morning, I go to school by bus, मैं बस से स्कूल जाता हूँ। तो जब भी आप अपने बारे में बात करते हैं तो कैसे बात करते हैं? आई यूज करते हैं। तो आज हम लोगों ने एक चीज़ लर्न की कि जब भी हम अपने बारे में बात करेंगे तो हम लोग क्या सब्जेक्ट यूज़ करेंगे, क्या सब्जेक्ट प्रोनाउन यूज़ करेंगे? हम लोग यूज़ करेंगे आई। क्या यूज़ करेंगे? आई। दिस इज, जब हम अपने बारे में बात करेंगे तो हम लोग सब्जेक्ट प्रोनाउन यूज़ करेंगे I, I am. Okay. Second, जब हम दूसरे किसी के बारे में बात करेंगे, जैसे ये बॉय चाइल्ड है, अब इसको ये जानना है कि ये गर्ल चाइल्ड, इसका क्या नाम है, ये किस क्लास में पढ़ती है, ये किस स्कूल में पढ़ती हैं, ये कब सोती हैं, ये कब जगने, कब जगती हैं, ये कब टहलने जाती हैं, ये कब खेलती हैं, इन्हें क्या खाना पसंद है। अगर इस बॉय चाइल्ड को ये बात जाननी है तो ये गर्ल चाइल्ड से कैसे पूछेगा कि तुम किस क्लास में पढ़ती हो, तुम्हारा नाम क्या है, तुम कब सोती हो, तुम कब जगते हो, तुम कब टहलने जाते हो, तुम कब खेलने जाते हो, तुम स्कूल कैसे आते हो। तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं? तुम। इसे हम लोग बोलते हैं you, Y O you, you. What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। हम ऐसे पूछेंगे ना। In which class do you read, तुम किस क्लास में पढ़ते हो। What time do you wake up, आप कब जगते हो। What time do you play, तुम कब खेलते हो।
What time do you walk, तुम कब टहलने जाते हो। सो, जब भी हम दूसरे किसी के बारे में बात करेंगे, बात करने के लिए एटलीस्ट दो लोग तो चाहिए, है ना। जैसे यहाँ पे भी है, एक बॉय चाइल्ड है और एक गर्ल चाइल्ड है। तो जब भी हम बॉय अपने बारे में बात करेंगे तो यूज़ करेंगे आई, जब भी हम दूसरे के बारे में बात करेंगे तो यूज़ करेंगे यू। और जब भी हम लोग ऐसे बोलेंगे कि वी आर फ्रेंड्स, हम दोनों क्या हैं, दोस्त हैं। जब भी हम दोनों के बारे में बात करेंगे तो हम लोग क्या सा वर्ड यूज़ करेंगे, वी। वी, वी मीन्स होता है हम लोग, आई मीन्स मैं, एंड you means तुम। आई यूज करते हैं जब भी हम लोगों को खुद के बारे में बात करनी होती है, यू यूज करते हैं जब भी हम दूसरों के बारे में बात करते हैं, एंड वी यूज करते हैं जब भी हम एक से ज़्यादा लोगों के बारे में बात करते हैं, दो या दो से ज़्यादा लोगों के बारे में बात करते हैं। ओके, कलेक्टिव बात करते हैं तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं, वी, हम लोग। Okay, let's start use of I, you and we. I means मैं, खुद के लिए बात करेंगे। यू जब हम आपके लिए बात करेंगे, दूसरे के लिए बात करेंगे, एंड वी जब हम दो से ज़्यादा लोगों के लिए बात करेंगे और उसमें हम भी इंक्लूडेड रहेंगे तो क्या यूज़ करेंगे, you, we. Okay, let's I am Ishan. जैसे ये बॉय है और ये बता रहा है कि I am Ishan, मैं ईशान हूँ। I am a boy, मैं लड़का हूँ। वैसे आप लोग भी बताएंगे, अपना नाम लेंगे। I am Arpit, I am a boy. I am Aakriti, I am a girl. I am Tanmay, I am a boy. I am Aaradhya, I am a girl. Okay, next. अब ये गर्ल चाइल्ड है, ये भी बात कर रही हैं और किसके बारे में बात कर रही हैं, अपने बारे में बात कर रही हैं। तो ये कैसे बोल रहे हैं, I am Ishita, मैं इशिता हूँ। I am a girl, और मैं गर्ल हूँ। आप लोगों को भी ये लाइंस, दोनों लाइंस क्या करनी है, लर्न करनी है। आप लर्न करेंगे I am और अपना नाम बताएंगे, then बताएंगे I am a boy और अ गर्ल। अगर आप बॉय हैं तो आप बोलेंगे I am a boy, अगर आप गर्ल हैं तो आप लोग बोलेंगे I am a girl. Okay, come to the next. अब हम लोग दूसरे किसी के बारे में बात करते हैं। जैसे ये बॉय चाइल्ड है तो देखो इस गर्ल चाइल्ड की तरफ इंडिकेट कर रहा है, point out, finger point out कर रहा है और ये बता रहा है कि you are Miss Ishita, you are Miss Ishita, तुम इशिता हो, you are a girl, और तुम क्या हो, तुम लड़की हो। फिर ये गर्ल जो है, ये गर्ल चाइल्ड इस बॉय चाइल्ड के बारे में बात करते हैं और ये बताते हैं कि you are mister Ishan, कि तुम ईशान हो, and you are a boy, और तुम लड़के हो।
ये बात कौन बोल रहा है? You are mister Ishan. ये ये गर्ल बोल रही हैं और किसके बारे में बात कर रही हैं? ईशान के बारे में बात कर रही हैं, इस बॉय चाइल्ड के बारे में बात कर रही हैं। देखो मैं एरो से पॉइंट आउट कर रहा हूँ। और जब ये बॉय बोल रहा है, ये बॉय बोल रहा है, तो ये किसके बारे में बोल रहा है? इस गर्ल चाइल्ड के बारे में बोल रहा है। ये बोल रहा है क्या कि यू आर मिस इशिता। ये तो मिस इशिता है नहीं, कौन है ये? ये है मिस इशिता। तो ये बोलता है कि तुम मिस इशिता हो और तुम क्या हो? You are a girl, और तुम लड़की हो। डन। नेक्स्ट, अब देखो ये दोनों लोग दोस्त हो गए, एक दूसरे के बारे में जान गए कि ये इशिता है और ये ईशान है। फिर ये लोग आपस में कैसे बात करते हैं? फिर ये दोनों लोग बोल रहे हैं क्या कि we are Ishan and Ishita, कि हम ईशान और इशिता हैं। We are a boy and a girl, हम में से एक आदमी लड़का है और एक क्या है, लड़की है। एंड वी आर फ्रेंड्स, और हम दोस्त हैं। ओके, सो आप लोगों को बेसिकली सिर्फ ये डिफरेंस पता होना चाहिए कि जब भी हम लोग बात करते हैं तो दो लोग चाहिए बात करने के लिए, दो लोग चाहिए बात करने के लिए। ये रहे दो लोग, this is the first and this is the second. जब दोनों लोगों में से कोई भी सिर्फ अपने बारे में बात करता है तो कैसे करता है? आई, I am Ishan, और ये लड़की बोलती है I am Ishita. फिर ये लड़के बोलते हैं कि I am a boy, और ये लड़की अपने बारे में क्या बताती है कि I am a girl. Then फिर दोनों लोग एक दूसरे के बारे में बात करते हैं। तो ये लड़की कैसे बोलते हैं कि you are a boy, you are Ishan. फिर ये लड़के बोलते हैं इस लड़की के लिए कि you are a girl and you are Ishita. फिर दोनों लोग एक दूसरे से जब दोस्ती हो जाती है तब कैसे बोलते हैं? दोनों लोग एक दूसरे के बारे में बोलते हैं। पहले एक दूसरे के बारे में बोलते हैं तो यू शब्द का यूज करते हैं, यू वर्ड यूज करते हैं। फिर दोनों लोग क्या करते हैं, कलेक्टिवली एक दूसरे के बारे में बोलते हैं, मतलब आप दोनों के बारे में बोलते हैं। तो जब दोनों के बारे में बोलते हैं तो कौन सा वर्ड यूज करते हैं? वी। बोलते हैं कि we are Ishan and Ishita, we are a boy and a girl and we are friends, और हम दोनों क्या हैं, दोस्त हैं। सो, ऐसे हम लोग यूज करेंगे I, you and we का। हम लोग नेक्स्ट कल भी इसी टॉपिक पे एक्सरसाइजेस करेंगे और इन्हें और अच्छे से लर्न करेंगे। आज भी हमें स्किल टेस्ट करना है एंड जो भी दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे आपको उन्हें आंसर करना है और इसे समझना है। अगर जो उसको भी ये टॉपिक नहीं समझ में आता है वो हमें इन्फॉर्म कर सकता है। I will try hard कि मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। Okay, so this is it for today. Have a nice day. Bye bye.